Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आया हूं, देखिए बात करने वाले हैं Artificial Intelligence की। अब आप कहोगे Artificial Intelligence मतलब, जरा देखिए Artificial Intelligence Long Term Investment बहुत इंपॉर्टेंट। जब भी बात आती है Artificial Intelligence, machine learning, internet of things, यानी कि ये फ्यूचर टेक्नोलॉजीज करंटली जो कि काफी लाइमलाइट में है और आने वाले टाइम पे जिनका यूज, अब आप खुद सोचिए आज की डेट में इंटेलिजेंस, Artificial Intelligence किस लेवल पे यूज हो रही है और कितना स्कोप आपको देखने को मिल रहा है। तो चलिए चलते हैं समझने में, समझते हैं डिटेल में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पे क्लिक करके। जी हाँ, बात करने वाले हैं फिर से उसी स्टॉक की, Artificial Intelligence वाले स्टॉक की। जरा देखिए, ये Artificial Intelligence, blockchain, cloud, digital process automation, internet of things, robotics, drones, security, VR, AR, ये सारे बड़े बड़े नाम सब कुछ इसमें समाये हुए हैं। हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजीज की बात हो रही है। आज मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ के 16,000 करोड़ हो गया, लेकिन ठीक ठीक इंडिपेंडेंस डे वाले दिन आपके लिए ये वीडियो हमने क्रिएट किया, मतलब 2 दिन पहले। जो उम्मीद थी, जरा देखिए, याद रखें, ये जो आपको बहुत इंपॉर्टेंट मोमेंटम की बातें यहां पे बताई जाती है, अगर आप इसको बाकी स्टॉक्स में भी इंप्लीमेंट करोगे तो आपको बहुत, मैं कहूंगा, फायदा होगा। ये मोमेंटम हमेशा याद रखें, मोमेंटम, हाई मोमेंटम आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ा देता है और रिस्क को कम कर देता है। रिस्क को कम करना, always go for low risk opportunities जहां पे मोमेंटम अच्छा है और प्रोबेबिलिटी अच्छी है। हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी सबसे बढ़िया क्वेश्चन भाई, रडार में क्यों आया ये? देखिए, हमें यहां पे जो देखने को मिला था तो ये, ये देख रहे हैं आप, एक वीकली कैंडल बहुत जबरदस्त हाई, फिर 3 वीकली कैंडल्स का हॉल्ट, यानी कि एक जो इंपॉर्टेंट पार्ट है, यानी कि आपके ये क्लियरली देख सकते हो, बस ये चैनल का ये कंसोलिडेशन जैसी हमें देखने को मिला, जैसी इस रैली का वॉल्यूम देखने को मिला, तो भाई दिमाग में ऐसा लगा कि ये स्टॉक जो है तैयारी कर रहा है चैनल ब्रेक की कंसोलिडेशन देखते हुए, बस वही था। और आप देख सकते हो इस वीक में इस स्टॉक ने जो ये पिछली रैली है उसको भी पार कर दिया। 3 हफ्ते का करेक्शन, हमेशा याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर इसी चीज को आप छोटे टाइम फ्रेम पे, डेली टाइम फ्रेम पे देखोगे तो आप इसको और अच्छे से समझ पाओगे।
ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये देख सकते हो अब आप। इसीलिए मैं आपको बार बार कहता हूं always understand from high momentum perspective. ये देखा आपने, ये हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजीज है, बस यही कारण था ये स्टॉक हमारी रडार में आया, नजरों में आया। वॉल्यूम को देखिए, बस इन वॉल्यूम्स को अगर आप देखोगे, प्राइस एक्शन देखिए, स्मार्ट मनी के वर्कफ्लो को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको सबसे पहले कौन सा वॉल्यूम अट्रैक्ट कर रहा है ये नहीं, मैं आपको कहूंगा ये जब भी बेस फॉर्मेशन होता है तो इस तरीके से सिचुएशन देखने को मिलती है और आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आता है कि स्मार्ट मनी एक्टिवेट हो गई है। बस एक्टिवेट होते के साथ साथ आपको मोमेंटम की जरूरत होती है। देखिए आपने ये नजरिया देखिए, जून में देखा एक्टिवेट हो रही है स्मार्ट मनी, फिर आपने ये देखा अभी जुलाई के टाइम पे कि भाई स्मार्ट मनी ने और एक्यूमुलेट करना स्टार्ट कर दिया है। अब देखिए, और जैसे ही स्मार्ट मनी को पता लगता है भाई मेरे अलावा और भी कोई नजर बनाए हुए स्टॉक पे, वो भी एक्यूमुलेट कर रहा है, फिर इस तरीके से आपको कंसोलिडेशन के बाद रैली देखने को मिलती है, जिसको कहा जाता है sign of strength. Sign of strength Wyckoff की टर्मिनोलॉजी में, लेकिन हम आपको क्लियरली कहते हैं भाई मोमेंटम को देखो, वो मोमेंटम को अगर आपने समझ लिया, अब आपको कहोगे यार ये रैली आ गई, लेकिन इससे पहले ये वीडियो जरूर देखें, एक नहीं बल्कि अनेक। अब मैं आपको दूसरा स्टॉक आपके सामने रखता हूं, आप कहोगे क्या बात है। इसीलिए मैंने हमेशा कोशिश कीजिए कि बड़े टाइम फ्रेम की करेक्शन को जब भी आप समझ रहे हो, याद रखें बड़े टाइम फ्रेम की करेक्शन चाहे मंथली हो चाहे वीकली हो, कोई भी करेक्शन को आप समझ रहे हो तो आपको जिस चीज को समझना है वो छोटे टाइम फ्रेम पे मोमेंटम में आना है। अब आप कहोगे यार ये क्या रिलेशन है। अगर आपने पिछले मैं कहूंगा दस वीडियो उठा लीजिए, पंद्रह उठा लीजिए, बीस उठा लीजिए, या पिछले सौ वीडियो उठा लीजिए, लास्ट लेटेस्ट सौ वीडियोज को अगर आप उठा के देख लो, एक ही बात हर वीडियो में कही जाती है, अंडरस्टैंड द मोमेंटम. मोमेंटम को समझिए, और अगर मोमेंटम नहीं है तो जाने दीजिए, अगर मोमेंटम है तो वो आपको पॉजिटिविटी देके जाएगा, और अगर पॉजिटिविटी नहीं भी रहे तो लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी आपको देगा। बस ये बात अगर आपने समझ ली, लो रिस्क, हाई मोमेंटम और हाई प्रोबेबिलिटी, तो फिर आप ये देखिए ये एएमडी इंडस्ट्रीज कौन सा स्टॉक है, एएमडी इंडस्ट्रीज। अब एएमडी इंडस्ट्रीज को देख लीजिए। यही नहीं, अभी हमने कुछ टाइम पहले आपके लिए एक और वीडियो क्रिएट किया था आयशर मोटर का, आप इस स्टॉक को देख लीजिए। ये बस यही मोमेंटम को समझना है, बड़े टाइम फ्रेम की करेक्शन को छोटे टाइम फ्रेम के मोमेंटम से अंडरस्टैंड करना है और लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना है। अब हैप्पीएस्ट माइंड आपको देखने को मिल रहा होगा, लेकिन ये जो कहानी है वो अभी मैं कहूंगा जस्ट स्टार्टिंग है, क्योंकि अभी 200 एसएमए से ऊपर प्राइस जा रहा है बड़े वॉल्यूम के साथ। तो ये जब अगर रैली आपको देखने को मिलेगी तो वो रैली यहीं तक नहीं बल्कि इस रैली का सफर 1500-1600 तक जाएगा। तो यहां तक जाते जाते अब आपको जो अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेंगी इस तरीके से, और दूर देखिए मूविंग एवरेज से प्राइस जैसे जैसे दूर होता है आपका रिस्क जो है बढ़ता रहता है। Close to the moving average जो कंसोलिडेशन होती है वो बेस्ट रिजल्ट्स निकाल के आपको देती है, वो बेस्ट प्रोबेबिलिटी आपको निकाल के देती है। और ये देख सकते हो, अब मैं आपको छोटे टाइम फ्रेम पर अगर आपको लेके चलूं, ये निफ्टी का एक मिनट का चार्ट है, देखिए बुलिश क्रॉस बना, 200 SMA देख सकते हो अब आप, वाह ये देखिए मोमेंटम में आए। अब इंट्राडे के हिसाब से आप चलते हो तो आपको भाई छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से छोटी अपॉर्चुनिटी देखने को मिलती है, तो ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यही नहीं, मैं बैंक निफ्टी की ओर आपको लेके चलूंगा तो आप उसमें भी देखिए, बैंक निफ्टी के चार्ट को अगर आप देखें, ये देखिए इस कंसोलिडेशन पार्ट को हम समझने की कोशिश करेंगे। बैंक निफ्टी में बहुत सारी चीजें आपको बताई जाती है, छोटी छोटी चीजें जरूर होती है, लेकिन अंडरस्टैंडिंग वाली देखिए बैंक निफ्टी के मोमेंटम को देखिए, बैंक निफ्टी के मोमेंटम को देखिए, तो कहानी वही है। इंट्राडे में टाइम फ्रेम बदल जाते हैं और लॉन्ग टर्म में टाइम फ्रेम बड़े रहते हैं, रिलायबिलिटी अच्छी रहती है। इंट्राडे में थोड़ा सा मैं कहूंगा वो भी अगर आप उसको भी चीजों को समझोगे, बड़े टाइम फ्रेम के डायरेक्शन में जाओगे तो हमेशा पॉजिटिविटी के रेट ज्यादा होता है। और उसी तरीके से अब बड़े टाइम फ्रेम में मंथली, वीकली, डेली की जब भी बात आती है तो आपके लिए बड़ा टाइम फ्रेम कौन सा है, मंथली का। मंथली की करेक्शन को आप समझ रहे हो, वीकली के हिसाब से, डेली के हिसाब से, डेली के मोमेंटम में आने का इंतजार कर रहे हो, सुपर मोमेंटम एरिया में जाने का इंतजार कर रहे हो, तो कितना इंपॉर्टेंट है। तो हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजीज एक नहीं, मैं आपको यही कहूंगा कि आप रेगुलरली जो स्टॉक भागते हैं उनके चार्ट्स को एनालाइज कीजिए और वहां पे देखिए ये वाली जो हाई मोमेंटम, हाई प्रोबेबिलिटी और लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी होती है आपको कितनी इंपॉर्टेंट, कितने अच्छे से देखने को मिलती है। एक बार आपने उन स्टॉक्स को एनालाइज करना स्टार्ट कर दिया तो आपको समझ में आएगी कहानी। और अगर आपने प्राइस एक्शन सीरीज की वीडियोस अभी तक नहीं देखी है तो मैं आपको फिर से यही कहूंगा, उन वीडियोस को देखिए, आपको बहुत बारीकी से ये मोमेंटम की चीजें, ये प्राइस एक्शन की चीजें समझाई गई है, बहुत बारीकी से, बहुत अच्छे से आपको समझाई गई है। उनको देखिए और फिर चार्ट्स को ओपन कीजिए। फिर चार्ट्स को जब आप ओपन करोगे तो आपको समझ में आएगा या कौन सी कैंडल को देखना है, आरएसआई कहां पे देखना है और मूविंग एवरेज को देखना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जल्दी से ज्वाइन कीजिए प्राइस एक्शन और सीखिए, प्रैक्टिस करते रहिए और इस तरीके की, इस तरीके के एनालिसिस खुद कीजिए। And thank you, thank you for watching the video.